तो आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे, अगर आप सिर्फ अपने नाम से अपना रोल नंबर निकालना चाहते हैं, रोल नंबर पता करना चाहते हैं हाई स्कूल या इंटरमीडिएट का, तो कैसे आप पता कर सकते हैं सिर्फ अपने नाम से अपना रोल नंबर। जैसे कि अगर आपका यहाँ पर रिजल्ट ओपन होने वाला है और आपको रोल नंबर नहीं पता है तो आप यहाँ पर आसानी से अपने हाई स्कूल या इंटरमीडिएट का रिजल्ट देखने के लिए सबसे पहले अपना रोल नंबर पता कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, आपको ध्यान से देखना है इस वीडियो को। इस वीडियो के अंदर हम आपको डिटेल्स में बताएंगे यूपी बोर्ड का इंटरमीडिएट या हाई स्कूल का रोल नंबर कैसे पता कर सकते हैं सिर्फ नाम से। आपको करना क्या है, अपने मोबाइल फोन के अंदर ब्राउजर ओपन कर लेना है। जैसे आप ओपन करेंगे आपको सर्च बार पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको सर्च कर देना है यूपीएमएसपी। जैसे आप यहाँ पर सर्च करेंगे, सर्च करने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज यहाँ पर आ जाएगा। अब यहाँ पर मिल जाएगा यूपीएमएसपी, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का ये साइट ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको करना क्या है, आपको नीचे आ जाना है। सबसे नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको एक आर्टिकल देखने को मिल जाएगा। जैसे ही आप यहाँ पर नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको एक आर्टिकल देखने को मिल जाएगा। ये है वो आर्टिकल, देख सकते हैं। और इसमें आपको देखने को मिल जाएगा डाउनलोड नोटिफिकेशन। तो आपको करना क्या है, इस आर्टिकल पर क्लिक करना है और यहाँ से आप अपना रोल नंबर फाइंड कर सकते हैं। तो आपको इस आर्टिकल पर क्लिक करना है, आपके सामने इस तरह का पेज आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको अपने ब्राउजर को एक बार डेस्कटॉप साइट पर ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर मिल जाएगा थ्री डॉट, आपको इस वाले थ्री डॉट पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको डेस्कटॉप साइट, आप इसको इस पर क्लिक कर देना है। आपका ब्राउजर डेस्कटॉप साइट पर ओपन हो जाएगा। अब आपका ये साइट कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना यानी कि क्लास चूज कर लेना है। यहाँ पर आपका वर्ष ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर आपका डिस्ट्रिक्ट आपको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपका जो स्कूल हो वो सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको अपना नेम डाल देना है। तो यहाँ पर हम सारा डिटेल्स फिलअप कर लेते हैं। तो क्लास पर क्लिक करेंगे, हम यहाँ पर हाई स्कूल पर क्लिक करेंगे। हम अपने हाई स्कूल का रोल नंबर देखना चाहते हैं। आपका वर्ष ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगा। आपको डिस्ट्रिक्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप डिस्ट्रिक्ट पर क्लिक कर देंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका हो। तो हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने इस तरह का आ जाएगा। यहाँ पर आपका देखने को मिलेगा विद्यालय, आपको इस पर क्लिक करके अपना विद्यालय सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका विद्यालय हो। तो हम यहाँ पर विद्यालय अपना सेलेक्ट कर लेते हैं और आपके विद्यालय का कोड भी आपको देखने को मिल जाएगा, तो आप पहचान भी सकते हैं। आपको यहाँ पर अपना विद्यालय चूज कर लेना है। यहाँ पर आपको ईयर में कुछ भी नहीं करना है। जैसे आपका 2020 यहाँ पर सेलेक्ट है तो आपको सेलेक्ट रहने देना है। आपका 2022 का ही रोल नंबर देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना है। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर और भी ऑप्शन भी देखने को नहीं मिलेंगे। अब यहाँ पर आपको अपना नेम डाल देना है, जो भी आपका नेम हो, जैसे हम अपना नेम डाल देते हैं। उसके बाद सर्च स्टूडेंट पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप सर्च स्टूडेंट पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का बहुत सारा स्टूडेंट निकल कर आ जाएगा। आपके नाम से जितने सारे बंदे हाई स्कूल में होंगे उनका नेम यहाँ पर देखने को मिल जाएगा।
आप अपना नेम कैसे पहचानेंगे और अपना रोल नंबर, तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा माता जी का नाम और आपके पिताजी का नाम। तो आपको अपने माताजी और पिताजी का नाम देख लेना है और आपको पता चल जाएगा कि हाँ ये वाला मेरा है या हमारा ये है। उसके बाद यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा रोल नंबर, तो आपका जो भी नेम हो उसके सामने आपको रोल नंबर देखने को मिल जाएगा। आपको यही रोल नंबर यहाँ से कॉपी कर लेना है या आपको यहाँ पर रोल नंबर देखने को मिल चुका है। तो ऐसे आप आसानी से अपना रोल नंबर देख सकते हैं। अब आपको इस रोल नंबर को देख लेना है या कॉपी कर लेना है। जहां पर भी अपना रिजल्ट देखना चाहते हैं वहां पर आप देख सकते हैं, या आप इसी साइड पर देखना चाहते हैं तो आपको यहां पर मिल जाएगा थ्री डॉट, आप इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहां पर आपके सामने इस तरह का पेज यहां पर निकल के आ जाएगा। यहां पर देखने को मिल जाएगा समस्त परीक्षा फल, देख सकते हैं। आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का पेज आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको नीचे आ जाना है। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा एक लिंक देखने को मिल जाएगा हाई स्कूल का रिजल्ट देखने के लिए। अगर आप इंटर का देखना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर मिल जाएगा, आपको इस लिंक पर क्लिक करना है और आपको अपना रोल नंबर डाल देना है, अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद आपका रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। आसानी से अपने नाम से अपना रोल नंबर पता कर सकते हैं। तो मैं आशा करूंगा आज का वीडियो देखने के बाद आपको पता चल गया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।